हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज की जो डिक्टेशन है यह 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड से तैयार की गई है और आप हमसे Telegram Group पर जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। पाँच, चार, तीन, दो, एक।
आवेदकगण के विरुद्ध इस आशय का झूठा अपराध पंजीबद्ध किया गया है कि थाना स्टेशन के कुछ पुलिसकर्मी चौराहे के पास कुछ लोगों के जुआ खेलने की सूचना पर मौके पर पहुंचे, जहां पर जुआ खेलने वालों ने उन पर हमला किया तथा शासकीय कार्य में बाधा डाली। आवेदकगण का इस घटना से कोई संबंध नहीं है। थाना स्टेशन ने आवेदकगण के विरुद्ध अपराध क्रमांक छः बटा उन्नीस पंजीबद्ध किया था, जिसमें आवेदकगण और उसके पूरे परिवार एवं महिलाओं को आरोपी बनाया था तथा पुलिस द्वारा आवेदक क्रमांक एक की पत्नी के साथ जबरदस्ती घर में घुसकर मारपीट एवं असभ्य व्यवहार किया, जिसकी शिकायत पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों को की गई। कोई कार्यवाही न होने पर न्यायालय में परिवाद प्रस्तुत किया गया। अपराध क्रमांक छः बटा उन्नीस में अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश महोदय द्वारा आवेदकगण को दिनांक सत्रह छः दो हज़ार उन्नीस को प्रतिभूति पर मुक्त कर दिया गया है। पूर्ण विराम पैरा चेंज। इस प्रकरण में अधीनस्थ न्यायालय द्वारा नौ आरोपी गण को प्रतिभूति पर मुक्त कर दिया गया और आवेदकगण प्रतिभूति आवेदन इस आधार पर निरस्त किया गया कि उनके विरुद्ध अन्य प्रकरण भी पंजीबद्ध हैं। आवेदक क्रमांक एक की पत्नी वर्तमान में उस समय से गर्भवती है एवं उसका पुत्र विकलांग है। आवेदक क्रमांक दो विद्यार्थी है। वे बेनाम जिले के स्थायी निवासी हैं। उनके फरार होने की कोई संभावना नहीं है। पूर्ण विराम। अतः नियमित जमानत दिए जाने का निवेदन किया। पूर्ण विराम। डायरी का अवलोकन किया गया। दिनांक नौ छः दो हज़ार उन्नीस को थाने में के सहायक उप निरीक्षक द्वारा थाना में उपस्थित होकर इस आशय की रिपोर्ट दर्ज कराई कि आज दिनांक को थाना स्टेशन थाना के अपराध क्रमांक छः बटा उन्नीस धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस भारतीय दंड संहिता एवं धारा पच्चीस बटा सत्ताईस आर्म्स एक्ट में फरार आरोपी सूरज के संबंध में मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई कि करारिया फार्म के जंगल में उक्त दोनों आरोपी तीन औरतें और करीब बारह तेरह लोग, लोगों के साथ जुआ खेल रहे हैं। पूर्णविराम। अतः मुखबिर की सूचना के आधार पर मैं स्टाफ के मौके पर रवाना हुए। तब थाना के क्षेत्र में रेलवे पटरी के किनारे बने मकान पर दस बारह लोग जुआ खेलते हुए मिले। पूछने पर उन्होंने अपना नाम फहीम, दीपक, सोहेल, शबनम फहमीदा बताया। वह हार जीत का दाव लगाकर जुआ खेलते पाए गए। घटना स्थल से सभी आरोपीगण के कब्जे से छत्तीस सौ हजार पाँच सौ रुपये जब्त कर धारा तेरह जुआ एक्ट अपराध क्रमांक जीरो बटा उन्नीस पंजीबद्ध किया गया तथा गिरफ्तारी पत्रक के अनुसार गिरफ्तार किया गया। हस्ताक्षर करने पर गिरफ्तारी पत्रक और जब्ती पत्रक पर हस्ताक्षर करने को कहने पर आरोपी सोहेल, सूरज, शबनम, फहमीदा ने विरोध कर हस्ताक्षर करने से मना किया। धन्यवाद स्टूडेंट्स, यह डिक्टेशन 40 वर्ड पर मिनट की गति से तैयार की गई थी। स्टूडेंट्स, इसी प्रकार की डिक्टेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आप हमारे ऐप को इंस्टॉल कीजिए और वहां पर आप कोर्स को परचेस कीजिए। स्टूडेंट्स, आज तक आपको ये जो डिक्टेशंस कुछ आपको डेमो के रूप में फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब के माध्यम से दी जा रही थी। अब इसके बाद अगर आपको डिक्टेशन अगर इस प्रकार की करना है तो इसके लिए आपको हमारा कोर्स परचेस करना होगा। वॉल्यूम टू के नाम से भी है और वॉल्यूम वन के नाम से भी है। आप दोनों में से जो भी कोर्स चाहेंगे उसमें आपको कंटेंट भी मिलेगा, साथ में आपको डिक्टेशन की भी प्रिपरेशन होगी, चाहे वह आपके स्टेनो के लिए हो चाहे वह ग्रेड थ्री के लिए हो। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे ऐप की, आप उसको इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद में आपको ये सारी डिक्टेशंस मिलती रहेंगी, क्योंकि अभी तक जो डिक्टेशंस आपको दी गई हैं इसके बाद की अब सारी की सारी डिक्टेशन आपको प्राइवेट कर दी जाएंगी, यूट्यूब पर आपको नहीं मिलेंगी। इसके बाद की डिक्टेशन आपको ऐप पर मिलेंगी और ऐप पर भी तब मिलेंगी जब आप उन कोर्स को परचेस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, इसके लिए सबसे अच्छा ये होगा कि आप लोग सारे के सारे ये कोर्स को परचेस करें, क्योंकि आपको बहुत कुछ यहाँ से मिलने वाला है। स्टूडेंट्स, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारी डिक्टेशन को सतत रूप से करने के लिए आपका हृदय की गहराई से धन्यवाद।